हेलो दोस्तों, आज हम शेयर कराने वाले हैं vrindavan का गौशाला एंड इस्कॉन टेंपल और भी एक मंदिर है, विशाल मंदिर है यहाँ का। तो आज हम दर्शन कराने वाले हैं, तो बने रहिए कंटिन्यू ऐसे हमारे ब्लॉग में। स्टार्टिंग से शुरू करते हैं और चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को हम कहाँ कहाँ जाते हैं। आप लोग भी बने रहिए ऐसे हमारे कंटिन्यू वीडियो में। तो दोस्तों हम सुबह सुबह निकल लिए हैं, अभी बज रहा है चार सुबह के। तो देख सकते हैं अभी अंधेरा है, हम दोनों लोग निकल चुके हैं, हम और मेरा भाई दिवेश। तो दोनों लोग हम निकल चुके हैं vrindavan के लिए मथुरा से। अभी तो हम मथुरा में फ़िलहाल थे, हम vrindavan के लिए दोनों लोग निकल चुके हैं अपने रूम से। तो सीधा चलते हैं, आप लोगों को आज हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं गौशाला वगैरह भी दिखाएंगे। यहाँ पे बहुत प्यारी प्यारी आपको गाय वगैरह मिल जाएंगी। तो दोस्तों कंटिन्यू ऐसे हमारे ब्लॉग में बने रहिए। तो सीधा चलते हैं, रास्ते में हैं अभी। और जैसे देख रहे हैं आप लोग अभी अंधेरा भी काफ़ी अंधेरा है। अभी हम मथुरा में ही घूम रहे हैं, जैसे आप देख रहे हैं अभी हम मथुरा में हैं और vrindavan के लिए निकल ली है। रिक्शा हम लोगों को मिल चुका है होटल से। तो सीधा अभी हम चलेंगे vrindavan, क्योंकि प्रेम मंदिर आप लोगों को सब कुछ हम दिखा चुके हैं। प्रेम मंदिर और भी काफ़ी मंदिर हैं जो आप ब्लॉग हमारे देख सकते हैं जाकर। तो आज हम चलने वाले हैं ऐसे तीन मंदिर हम जाने वाले हैं, बहुत ही अच्छे हैं मंदिर यहाँ के। इस्कॉन टेंपल जाने वाले हैं, इस्कॉन टेंपल गौशाला जाने वाले हैं। एक और मंदिर है उसका नाम नहीं पता, देख के मैं वहाँ पहुँचूँगा, आप लोगों को मैं दिखाऊँगा और बताऊँगा कौन सा मंदिर है। बहुत ही विशाल मंदिर है। तो चलिए चलते हैं, बने रहिए कंटिन्यू ऐसे हमारे ब्लॉग में।
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
तो भाइयों जैसे आप देख रहे हैं हम vrindavan में एंट्री कर चुके हैं, ये राम कृष्ण की भूमि पे। तो चलिए अब चलते हैं, सीधा अंदर चलते हैं, आप लोगों को अब दिखाते हैं यहाँ का नज़ारा। तो अभी हमको सात किलोमीटर चलना पड़ेगा पैदल, क्योंकि अंदर यहाँ पे कोई रिक्शा टेंपो वगैरह अलाउ नहीं है इस टाइम, क्योंकि बहुत भीड़ चल रही है। तो अंदर नहीं जा सकते हैं रिक्शा वगैरह, तो हम लोगों को पैदल ही जाना पड़ेगा दोनों लोगों को। तो देख सकते हैं कितनी सारी अभी भीड़ है, अभी कभी दिन भी नहीं हुआ, इतना उजेला भी नहीं हुआ, काफ़ी अंधेरा है अभी आप जैसे देख रहे हैं। तब भी आप देख रहे हैं कितनी भीड़ लगी हुई है, ये देख सकते हैं। जैसे कि ये देखिए अंधेरे में लोग इतनी भीड़ लगी हुई है, अभी इतना उजेला भी नहीं हुआ है, इसलिए हम लोग होटल से जल्दी निकले हुए हैं। तो फाइनली हम धीरे धीरे पहुंचेंगे, आप लोगों को दिखाएंगे। तो बस आप वीडियो छोड़ के मत जाना, अगर आप लोगों को मंदिर वगैरह देखना है, भगवान के दर्शन करने हैं तो बस कंटिन्यू ऐसे हमारे ब्लॉग में बने रहिए। थोड़ी देर और थोड़ा उजेला होता है फिर चलते हैं। तो फाइनली थोड़ा उजेला हो चुका है, ये देख सकते हैं जैसे कि हम लोग चार किलोमीटर पैदल आ चुके हैं फाइनली, और अभी तीन किलोमीटर और चलना है आगे।
तो चलते हैं, बस बने रहिए कंटिन्यू ऐसे हमारे वीडियो में छोड़ के मत जाना। और दिवेश भाई अपना पीछे पीछे चल रहा है, हम भी आगे चल रहे हैं। ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा उजेला हो चुका है। ये सामने देख सकते हैं टीले पे एक मंदिर स्थित है, काफ़ी प्यारा मंदिर लग रहा है। तो चलते हैं इसको भी विजिट कर लेते हैं साथ में। तो चलिए सीधा हम चलते हैं, इसको देखते हैं ये कौन सा मंदिर है, इसका नाम आपको हम बताते हैं, ये बोर्ड पे लिखा होगा। इस मंदिर का नाम है, आप सामने बोर्ड पे देख सकते हैं, मदन मोहन मंदिर। ये देख सकते हैं सब कुछ इसके बारे में लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे जाने से पहले। ये टीले पे बना हुआ है, ये देख सकते हैं पाँच मंजिल इसकी चढ़ाई है ऊपर। तो हम सीधा चलते हैं, ऊपर चढ़ते हैं और ऊपर का आपको नज़ारा दिखाते हैं, ऊपर कौन से भगवान स्थित हैं। तो चलिए चलते हैं ऊपर की ओर, आप लोगों को हम दिखाते हैं ऊपर कौन-कौन से भगवान ऊपर स्थित हैं और कैसा नज़ारा ऊपर से लगता है वो भी आप लोगों को हम दिखाएंगे। उसके बाद चलेंगे हम गौशाला, फिर चलेंगे इस्कॉन टेम्पल। तो चलिए ऊपर चलते हैं। देखिए यहाँ पे काफ़ी भीड़ लग चुकी है और हम अब ऊपर जाने वाले हैं। जीने से काफ़ी भीड़ है क्योंकि देख सकते हैं आप जैसे कि बहुत ट्रैफिक लगी हुई है ऊपर। ये मंदिर पाँच मंजिल के ऊपर बना हुआ है, मतलब इसकी जो ऊंचाई है पाँच मंजिल है। तो आप जैसे देख सकते हैं हम दिवेश भाई ऊपर चलने लगे हैं। काफ़ी भीड़ है ऊपर चढ़ने में, कोई दिक्कत फ़िलहाल नहीं हो रही, इतनी भीड़ नहीं है क्योंकि अभी इतना टाइम नहीं हुआ है। लोग कहते हैं यहाँ आठ नौ बजे इतना भाई भीड़ लग जाता है ऊपर चढ़ने के लिए, धक्कम धुक्का चढ़ना पड़ता है। तो चलिए ऊपर चलते हैं, देख सकते हैं अभी ज़्यादा इतना भीड़ नहीं है, लोग आ जा रहे हैं काफ़ी। हम लोग इतना सुबह चार नहीं साढ़े तीन बजे उठे हुए थे, चार बजे हम होटल से निकले हुए हैं, तब देख सकते हैं इतनी देर में यहाँ पे पहुँचे हैं क्योंकि यहाँ पे साधन नहीं मिलते। सात किलोमीटर आपको Vrindavan पैदल चलना पड़ेगा अंदर की ओर, क्योंकि मेला वगैरह चल रहा है इसलिए सब जाम पड़ा हुआ है। और अगर आप मेला के बाद आते हैं तब तो यहाँ पे बहुत सन्नाटा मिलता है, आप साधन से आ सकते हैं, अपने साधन से आ सकते हैं, टेंपू रिक्शा वगैरह भी यहाँ तक आ सकते हैं। जहाँ आप जाएंगे मंदिर वहाँ आप जा सकते हैं रिक्शा से, अपने साधन से। तो देख सकते हैं फाइनली हम ऊपर आ चुके हैं। ये देखिए हम अंदर एंट्री कर रहे हैं और दिखाते हैं आप लोगों को यहाँ का मंदिर और दर्शन भी कराते हैं यहाँ पे कौन से भगवान स्थित हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सुकून लग रहा है। यहाँ से नीचे देखेंगे आप तो बहुत छोटे-छोटे लोग दिखते हैं ऊपर से। तो दिखाते हैं ऊपर से नज़ारा नीचे का। तो चलिए इधर चलते हैं साइड में, देखते हैं भाई ऊपर से कैसा नीचे का नज़ारा लग रहा है। ये देखिए यहाँ पे बंदर वगैरह भी हैं काफ़ी। ये देखिए बहुत ही प्यारा नज़ारा लग रहा है ऊपर से, ये देख सकते हैं जैसे कि ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। हमने सोचा यहाँ भी घूम लें, तो पहले यहाँ पे आप लोगों को दो मिनट घुमाते हैं, उसके बाद चलेंगे हम दूसरे गौशाला चलेंगे, आपको यहाँ का गौशाला वगैरह दिखाएंगे। बहुत ही प्यारे प्यारे गौशाला हैं, गाय वगैरह आपको यहाँ पे एक से एक आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी लोग आ चुके हैं सुबह सुबह, ये देख सकते हैं अभी इतना टाइम भी नहीं हुआ है। ये देख सकते हैं जैसे कि देखिए कितना प्यारा लग रहा है, लोग देखिए कितनी भीड़ लगी हुई है रोडों पे। ये देखिए सुबह ही सुबह इतनी भीड़ लगी हुई है। ये देखिए तो ये अपना दिवेश भाई खड़ा हुआ है। तो इधर दिखाते हैं आप लोगों को, फिर आप लोगों को दर्शन करा देते हैं यहाँ पे कौन सा मंदिर है, कौन से भगवान यहाँ पे स्थित हैं। मदन मोहन मंदिर है, इसमें भगवान यहाँ पे कौन से वो भी आप लोगों को हम दिखाते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं, आप लोगों को मंदिर पे दर्शन कराते हैं पहले।
Cocaine in my nose, got rose in my cup though.
Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though.
तो चलिए आप चलते हैं, आप लोगों को हम दर्शन कराते हैं, वीआईपी दर्शन कराते हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छे भगवान यहाँ पे हैं, कौन से भगवान हैं मुझे नहीं पता, I don't know. तो सीधा चलते हैं, लाइव आपको सामने ही दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही प्यारा मंदिर है, यहाँ पे अच्छा लग रहा है। तो इतना भीड़ भी नहीं यहाँ पे होता है, मतलब सुबह सुबह अगर आप यहाँ पे नौ बजे दस बजे आते हैं तो काफ़ी भीड़ मिलेगी आपको। अभी तो सुबह ही सुबह आए हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं श्री श्री राधा मदन मोहन जी महाराज जी का मंदिर, ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये देख सकते हैं जैसे कि दर्शन कर सकते हैं आप लोग। चलिए हम भी थोड़ा दर्शन कर लेते हैं और प्रसाद वगैरह भी यहाँ पे मिल रहा है, प्रसाद वगैरह भी ले लेते हैं भगवान का। फ़िलहाल इतना हमको नॉलेज नहीं ये कौन से भगवान हैं, लेकिन हम चलिए तब भी दर्शन कर लेते हैं ये भगवान की। ये राधे राधे प्यार से लिख दीजिए आप लोग कमेंट में। तो चलिए अब हम चलते हैं, थोड़ा प्रसाद लेते हैं बाबा से और फिर चलते हैं आगे चलते हैं गौशाला पहले हम चलेंगे, उसके बाद इस्कॉन टेंपल चलेंगे, आप लोगों को दर्शन कराएंगे प्रभु के। तो चलिए अब चलते हैं हम आगे, आप लोगों को थोड़ा ये मंदिर और दिखा दूँ यहाँ पे कैसा क्या बना हुआ है। तो चलिए आगे चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे कितना बड़ा मंदिर बना हुआ है, बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि। और मुझे तो बहुत ही सुकून मिल रहा है यहाँ पे, अच्छा लग रहा है। अभी तो हम आगे भी चलेंगे, तो चलते हैं दिवेश भाई, आगे चलते हैं, बढ़ते हैं, और भी आप लोगों को दिखाना है। तो चलिए बने रहिए कंटिन्यू ऐसे हमारे ब्लॉग में। तो अभी चलते हैं, एक सेकंड बस रुक जाइए, यहाँ पे थोड़ा और आप लोगों को व्यू दिखा दूँ यहाँ का। तो उसके बाद चलते हैं सीधा गौशाला चलेंगे, क्योंकि Vrindavan का गौशाला वगैरह होते हैं बहुत ही बेहतरीन होते हैं। और यहाँ पे गौशाला वगैरह दिखाएंगे। ये देखिए अपना भाई दिवेश स्टाइलिश में आ रहा है। तो चलिए अब चलते हैं, बने रहिए ऐसे ही हमारी वीडियो में। गौशाला की ओर चल रहे हैं हम लोग। तो चलिए इधर से नीचे जाने का रास्ता है, पीछे से हम जाएंगे, आगे से नहीं जाएंगे क्योंकि आगे से बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है, इसलिए हम पीछे से चलते हैं। तो देखते हैं पीछे से रास्ता किधर है, पहले हम देखते हैं किधर से जाने वाला है पीछे से रास्ता। तो चलिए इधर चलते हैं, अंदर से इधर साइड में हमको शायद लग रहा है ये इधर साइड में। तो चलिए चलते हैं बाहर की ओर, फिर चलते हैं आपको गौशाला यहाँ का दिखाते हैं। बहुत ही बेहतरीन गौशाला यहाँ के होते हैं। तो चले चलते हैं, इधर देख सकते हैं गांव वगैरह भी दिख रहे हैं। तो इधर से रास्ता हमको मिल चुका है फाइनली, तो हम लोग चल रहे हैं, दिवेश आगे आगे चल रहा है, ये देखिए। तो हम चलते हैं बाहर की ओर और, फिर चलते हैं सीधा हम गौशाला की ओर चलेंगे, फिर इस्कॉन टेंपल चलेंगे, आपको वहाँ के भी दर्शन हम कराएंगे और गौशाला वगैरह भी आप लोगों को हम दिखाएंगे। यहाँ पे कैसी का गाय वगैरह हैं आप लोगों को हम सीधा दिखाएंगे, क्योंकि यहाँ पे गाय वगैरह जो होती हैं बहुत ही हेल्थी होती हैं। और चलिए चलते हैं अब सीधा बाहर की ओर चलते हैं जल्दी जल्दी।
Few moments
तो दोस्तों हम फाइनली आ चुके हैं गौशाला, ये देख सकते हैं। स्टार्टिंग से आपको हम गाय वगैरह दिखा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक से एक आपको यहाँ पे गाय वगैरह मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं हट्टी कट्टी, ये देख सकते हैं जैसे। और यहाँ पे आप अपना कुछ भी खिला पिला सकते हैं, घास वगैरह ख़रीद के वगैरह बाहर मिलती है। और अंदर भी यहाँ पे बहुत सारी घास वगैरह जो भी है बरसेन की जो टाइप की होती है, जो भी खिलाने वाली हो आप खिला सकते हैं उठा के। ये देख सकते हैं जैसे पालक भी खिला रहे हैं यहाँ पे गाय को, बहुत ही अच्छा लग रहा है, हम भी खिलाएंगे अभी। तो आगे आप लोगों को पहले गौशाला दिखाते हैं पूरा। ये बहुत बड़ा गौशाला बना हुआ है, यहाँ पे आपको एक से एक आपको गाय वगैरह मिल जाएंगी। और यहाँ पे जो गौशाला के दूध वगैरह होता है यहाँ पे, तो यहीं से जाता है प्योर दूध, आपको भंडारा वगैरह चलता है पीने वगैरह, हम भी पी चुके हैं रास्ते में। ये देख सकते हैं भैया लोग यहाँ पे गाय वगैरह को घास वगैरह खिला रहे हैं। ये देख सकते हैं जैसे कि हरी भरी, ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको घास वगैरह आपको मिल जाएगी। वहाँ पे इधर साइड में बहुत सारी घास वगैरह पड़ी हुई है, तो वहाँ से आप उठा के गाय वगैरह को खिला सकते हैं अगर ख़रीदना नहीं चाहते हैं बाहर से तो। ये देख सकते हैं जैसे कि ये देखिए दीदी लोग खिला रही हैं गाय वगैरह को। और हम भी अभी इधर से हम उठाएंगे घास वगैरह, देखते हैं कहाँ पे रखी हुई है, तो वहीं से हम भी घास वगैरह लेते हैं और गाय वगैरह को खिलाते हैं। मुझे तो यहाँ की गाय वगैरह बहुत ही प्यारी लग रही है। ये देख सकते हैं कितनी हेल्थी हैं। ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी आपको गाय वगैरह देखने को मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं जैसे कि अगर हम लोग यहाँ से ख़रीदना चाहें या ले जाना चाहें पालने के लिए तो शायद मिल सकती है, ऐसा नहीं है, पता नहीं, पूछना पड़ेगा। यहाँ पे बहुत सारी आपको गाय वगैरह मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं जैसे कि अभी हम भी यहाँ पे बरसेन वगैरह खिलाते हैं, पहले दिवेश यहाँ खिला ले पहले। ये देख सकते हैं, ये देखिए गाय कितनी प्यारी प्यारी गाय हैं। ये देखिए गाय के बारे में आप लोग कुछ बोलना चाहते हैं तो कमेंट करके आप बता सकते हैं हमें। ये देख सकते हैं जैसे कि अभी और सारी भी आप लोगों को हम दिखाएंगे गाय वगैरह, बहुत ही प्यारी प्यारी गाय वगैरह आपको दिखाएंगे।
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
और जैसे देख रहे हैं कितनी प्यारी प्यारी आपको गाय वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारी प्यारी, मैंने भी अपने हाथों से इसको घास खिलाया, बहुत ही प्यारी गाय लग रही है। ये देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे आपको गाय वगैरह मिल जाएंगी, एक से एक यहाँ पे आपको हेल्थी गाय मिल जाएंगी। और एक बात, यहाँ पे हमको ऐसी कोई गाय नहीं दिखी जो यहाँ पे दुबली हो या साइड में आराम से बीमार पड़ी हो, ऐसा कुछ भी नहीं। यहाँ पे जितनी भी गाय हैं सब एक से एक हेल्थी गाय हैं। ये देख सकते हैं कितनी प्यारी प्यारी हैं और इतना नहीं साफ़ सुथरी हैं। ये देख सकते हैं इनको यहाँ डेली नहलाया भी जाता है, साइड में नहाने वाला इधर बना हुआ है, वहाँ से पाइप लगा के नहलाया भी जाता है गाय वगैरह को। ये देख सकते हैं एक से आपको यहाँ पे गाय वगैरह मिल जाएंगी, ये देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये चारा रखा हुआ है, ये देख सकते हैं बरसेन है, इसको बरसेन बोलते हैं।
ये गांव वगैरह में होती है। ये देखिए बाहर से आती है इन गाय वगैरह के लिए। आप लोग यहाँ से उठा के खिला सकते हैं, जितना चाहें उतना गाय वगैरह को खिला सकते हैं। इधर देख सकते हैं आपको सांड वगैरह मिल जाएंगे। ये देख सकते हैं जैसे कि जो सांड बोलते हैं, ये देखिए बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, एक से एक हाईबी। ये देख सकते हैं जैसे कि चलिए उधर साइड से चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। ये दिवेश इधर जा रहा है बछड़ों को खिलाने घास, क्योंकि वो पूरे गौशाला में देख रहा है, कह रहा है हमको छोटे-छोटे बच्चे वो बछड़े मिलेंगे, उनको हम घास खिलाएंगे पहले। तो उधर साइड में खिलाने गया है। इधर देख सकते हैं जैसे कि इधर आपको बछड़े वगैरह मिल जाएंगे। यहाँ पे, यहाँ पर भी आपको एक से एक गाय मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं 24 घंटे चारा इनको मिलता है बहुत, तभी तो ये हेल्थी इतनी है। पूरी सेवा है यहाँ पे। दूध वगैरह अगर पीना चाहें पी सकते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगा अगर पीना चाहते हैं तो। और चलिए आप लोगों को और भी आगे दिखाते हैं। इधर दिखाते हैं आप लोगों को चारा जहाँ पे पड़ा हुआ है सांड वगैरह। ये देख सकते हैं, ये, ये देखिए कितने हाईवी हाईवी आपको सांड वगैरह मिल जाएंगे। ये देख सकते हैं, ये देखिए बहुत हाईवी हाईवी हैं भाई यहाँ पे, ये देख सकते हैं जैसे कि। तो अब दोस्तों हम आप लोगों को गौशाला वगैरह मैंने दिखा दिया है, क्योंकि यहाँ पे गौशाला बहुत काफ़ी बने हुए हैं। अब सारे के सारे तो दिखा नहीं सकते, मतलब आपको आपके जानकारी के लिए मैंने एक गौशाला मैंने दिखा दिया vrindavan में। तो, तो गौशाला कैसा लगा हमें एक बार ज़रूर बता देना यार, एक बार कमेंट करके हमें ज़रूर बता देना। देखते हैं गौशाला वगैरह किसको अच्छे लगते हैं, गाय वगैरह किसको पसंद है। तो अब हम सीधा चलेंगे इस्कॉन टेंपल, जो यहाँ पे बहुत ही प्यारा मंदिर बना हुआ है। इस्कॉन टेंपल आप सर्च कर सकते हैं गूगल वगैरह, नेट वगैरह। तो आज हम वहीं चलेंगे, आप लोगों को लाइव दर्शन कराएंगे प्रभु के। तो हम दिवेश भाई दोनों चलते हैं सीधा इस्कॉन टेंपल, पहुँचते हैं वहाँ पे, आप लोगों को दर्शन कराते हैं। तो अब थोड़ी देर 2 मिनट और बने रहिए कंटिन्यू हमारे वीडियो में, ऐसे ही आप लोगों को दर्शन कराते हैं। उसके बाद आप वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। और हमारे चैनल को अगर नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना ब्लॉग कैसा लगा, vrindavan आप लोग जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, कौन-कौन गया है वो भी हमको कमेंट करके बता देना। तो हम चल रहे हैं अब सीधा इस्कॉन टेंपल की ओर। ये देख सकते हैं पीछे से शॉर्टकट के रास्ता में चल रहे हैं। ये देख सकते हैं इस्कॉन टेंपल गेट नंबर 1। तो सीधा चलते हैं इस्कॉन टेंपल, पहुंचते हैं, आप लोगों को दर्शन कराते हैं वहाँ के प्रभु के डायरेक्ट। तो बने रहिए कंटिन्यू 2 मिनट और, फिर आपको दर्शन हम कराते हैं बाकायदा। तो चलिए चलते हैं धीरे धीरे। और फाइनली हम आ चुके हैं मंदिर के अंदर। ये देख सकते हैं इस्कॉन टेंपल के अंदर। तो आप जैसे देख सकते हैं, अगर आप लोग आए होंगे तो जान जाएंगे इस्कॉन टेंपल है। तो चलिए सीधा चलते हैं, प्रभु के दर्शन करते हैं। ये देख सकते हैं अभी तो गेट बंद है प्रभु जी के, तब तक हम थोड़ा वेट करेंगे भगवान के। तो देखिए फिर आप लोगों को हम दर्शन कराते हैं। ये देख सकते हैं बहुत ही यहाँ अच्छा लग रहा है, सुकून मिल रहा है हमको। तो चलिए थोड़ा 2 मिनट बस वेट करते हैं, फिर आपको हम दर्शन कराते हैं श्री कृष्ण भगवान के। तो एक बार कमेंट में ज़रूर प्यार से बोल देना जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो चलिए आप लोगों को अब दर्शन कराते हैं, वेट हो चुका ख़त्म। तो ये देख सकते हैं आप दर्शन कर सकते हैं, राधे राधे।
श्री कृष्ण कहते हैं, शरीर में कोई सुंदरता नहीं होती, सुंदर होते हैं व्यक्ति के कर्म, उसके विचार, उसकी वाणी, उसका व्यवहार, उसके संस्कार और उसका चरित्र। जिसके जीवन में ये सब है, वही इंसान दुनिया का सबसे सुंदर शख्स है।
तो जैसे देख सकते हैं बस दो सेकंड के लिए भगवान के दर्शन हो पाए, फिलहाल दर्शन हमको हो गए। यहाँ पे देख सकते हैं देश विदेश के लोग आते हैं, भक्ति में चूर हैं, ये देख सकते हैं जैसे कि। तो आप लोग भी प्यार से जय श्री कृष्णा राधे राधे एक बार कमेंट में लिख दीजिए। मिलते हैं अब न्यू वीडियो के साथ नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।